Hello students, a very good morning everyone. स्वागत है आप सभी स्टूडेंट्स का agriculture adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपकी अपनी फिशरी की क्लास में सुबह के एग्जैक्टली 11 बजे, जिसमें आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि फिशरी टॉपिक से रिलेटेड हैं और साथ में हम एक थ्योरी पोर्शन पर भी डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले तो जितने स्टूडेंट्स फिलहाल मेरे साथ यहाँ पर अवेलेबल हैं गाइज, आप सभी स्टूडेंट्स इस क्लास को फटाफट से लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि सब लोग यहाँ पर क्लास में कनेक्ट कर सके और हम सब यहाँ पर मिलकर अपना टॉपिक जो है बहुत ही अच्छे से डिस्कस कर सकें। तो am I audible to you guys? Abhishek Maurya, very good morning, very good morning everyone. जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए that everything is clearly visible to you and the screen is clearly visible and my voice is clearly audible to you. Is everything okay? कहीं पर कोई इशू है तो आप लोग इन्फॉर्म कर दीजिए। So guys, today we are going to discuss about some points. अभी हमको डिस्कस करना है कुछ क्वेश्चंस हैं आपके फिशरी टॉपिक से रिलेटेड, वो डिस्कस करेंगे एंड साथ साथ में हमें डिस्कस करना है, अ, फिश फीड को लेकर, यानी कि फिश अपना न्यूट्रिशन कैसे गेन करते हैं एंड उस न्यूट्रिशन से उनका कन्वर्जन कैसे होता है, कैसे उनका बॉडी वेट गेन होता है, ये सभी जो आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सबको लेकर डिस्कशन यहाँ पर होगा। Yes, very good morning everyone connected here. Arindam, Abhishek, uh, Taufiq, Prashant, सब बढ़िया एकदम मजे में। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो गाइज, अ, सबसे पहले तो आप सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट है, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को लेकर प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप सभी स्टूडेंट्स हम लोगों के साथ कनेक्ट कर सकते हैं अड्डा 247 की मोबाइल ऐप को इंस्टॉल करके। यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट्स को आपके exam oriented daily quizzes, current affairs and even though जो भी वैकेंसीज रिलीज होती हैं जिनके बारे में आपको शायद इन्फॉर्मेशंस नहीं मिल पाती हैं कभी-कभी, वो सभी इन्फॉर्मेशंस भी, magazines, power capsules, notes and articles, ये सब चीज़ें आप अड्डा 247 की मोबाइल ऐप से पा सकते हैं। तो what you have to do, you have to install the Adda247 mobile app from your Play Store. इसी के साथ साथ guys, this is our YouTube channel agriculture Adda247, जहां पर आपकी रेगुलरली क्लासेस होती हैं मॉर्निंग में 9 बजे से, जिसमें मेरी क्लासेस अब आप लोग, आप लोगों के डिमांड पर ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जा रहा था आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। सो गाइस, प्लान में थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है और वो चेंज ये कर दिया गया है कि अब आपकी क्लास जो है 11 ए एम पर हुआ करेगी ऑल्टरनेट डेज पर। ठीक है, जैसे कि आज आपका क्या है, थर्सडे है, तो थर्सडे को आपकी क्लास है, ओके, ट्यूसडे को आपकी क्लास हो गई एंड जैसे पहले हुआ करते थे सैटरडे को, तो 3 दिन आपकी क्लास हुआ करेगी मेरे द्वारा। कितने बजे? 11 बजे। इसी प्रकार से पूरा शेड्यूल आप सभी स्टूडेंट्स के लिए प्लान किया गया है ताकि आप बेटर तरीके से प्रिपेयर कर सके अपने IBPS AFO exam के लिए। अब IBPS AFO pre plus mains दोनों की प्रिपरेशन आपको बेहतर तरीके से करनी है। इसी के साथ साथ guys this is a Telegram channel, आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, आपको डेली बेसिस पर क्विजेज मिल जाएंगे, साथ में जो क्लासेस का इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। Okay, so this is a sale guys, Adda247 की बुक सेल है, 22% डिस्काउंट आपको बुक पे मिल रहा है, आप कोई भी बुक परचेज कर सकते हैं और 22 प्लस 1% आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप क्या करते हैं, अगर आप ऐप को इंस्टॉल करके तब जाके किसी भी बुक को परचेज करते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से देखो स्टूडेंट्स, आप लोगों की मेहनत के लिए और आप लोगों की प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए यहाँ पर जितने भी लाइव बैचेस Adda247 के स्टोर पर अवेलेबल हैं उन सभी बैचेस को आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है। अब जैसे IBPS AFO का जो बैच है वो जितना नॉर्मल प्राइस है उससे भी काफ़ी रिड्यूस्ड प्राइस में आपको मिल जाएगा। अगर आपको उस बैच में एडमिशन लेना है तो what you have to do, आप Y three double four A code apply कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसी के आगे हम लोग बात करते हैं, ये आपकी बुक यहाँ पर आप देख सकते हैं, this is a book guys, IBPS AFO के ई स्टडी नोट्स हैं, Y three double four S code apply करके आप ये ई स्टडी नोट्स जो हैं अपनी प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं और अपना रिवीजन कर सकते हैं। चैप्टर वाइज ब्रीफ कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर दिए हैं, साथ में 500 प्लस एमसीक्यूज भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। हाँ ओके सुमन, uh, शाम वाली क्लास में आना, मैं समझ रही हूँ तुम लोगों का, तुम्हारा तुम्हारा कंसर्न मुझे समझ में आ रहा है सुमन, ठीक है, बहुत सही चीज़ है तुम्हारी, तुमने पूछ लिया एटलीस्ट बहुत सही रहता है ये कि आपके मन में अगर कोई डाउट हो तो। तो सुमन हैव अ क्वेरी कि F C I A G three target है पर प्रिपरेशन सही नहीं है, सामने एस बी आई क्लर्क है, क्या करूं? अभी एस बी आई क्लर्क का एग्ज़ाम रिसेंट में है, ठीक है, और F C I A G three का एग्जाम आपका जनवरी से होना है, तो जनवरी के लायक अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम्हारा प्री का प्रिपरेशन हो जाएगा जनवरी तक, तो उसको आप टारगेट करके उस पर वर्क कर सकते हो। मतलब आपका मेन फोकस क्या है, कल के दिन जब तुमको रियलाइज होगा कि यार मैंने थोड़ा मतलब जल्दबाजी कर दिया, मुझे अपने मेन गोल से नहीं भटकना चाहिए, तो तब तुम्हें रिग्रेट फील होगा, ठीक है। अभी तुम ये सोचो कि एस बी आई क्लर्क में दे आती हूँ लेकिन इसका प्रिपरेशन तुम्हारा है ही नहीं उस हिसाब से, तो कल के दिन दोनों पोर्शन पे तुम्हें रिग्रेट होगा। Better to take a wise decision. S B I clerk का फॉर्म फिल किया है, एग्जाम देने के लिए जा सकते हो, जाओ, वही आपका इसका प्री में आएगा, वही आपका F C I A G three के प्री में आएगा, तो इसमें कंफ्यूजन वाली क्या बात है, ठीक है। कंफ्यूजन तब होता है जब आपका सिलेबस 19-20 की बजाय आपका आ, मतलब 16-20 हो, जब ज़्यादा वेरिएशन हो। यहाँ पे तो ज़्यादा वेरिएशन है ही नहीं प्री को लेकर, है ना।
तो कंफ्यूजन क्यों हो रही है अब ये मुझे बताओ फिर, ठीक है। चलिए गाइज, ये आपका बैच है। ये जो प्राइस आपको यहाँ पर इतना दिखाई दे रहा है ना, आपको इतना प्राइस पे नहीं करना है, you have to पे टू ट्रिपल नाइन या फिर इससे भी कम, ठीक है। आप कोड यूज करेंगे वाई थ्री डबल फोर भी आप कोड यूज कर सकते हैं and Y three double four A code भी आप यूज कर सकते हैं। आपको ये टू ट्रिपल नाइन या उससे भी कम प्राइस में ये बैच अवेलेबल हो जाएगा जो ग्यारह नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। ओके चलिए, so here is the first question guys. यहाँ पर आप लोगों से क्या पूछा गया गाइज, सारे के सारे क्वेश्चंस आज के जो हम सेशन में करने वाले हैं, ये सारे क्वेश्चंस जो भी आपके यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स होते हैं या फिर IBPS AFO के अलावा और भी जो एग्जाम्स ऐसे हैं agriculture एग्जाम जिनमें आपके फिशरी से क्वेश्चंस आते हैं, मैंने अलग-अलग सेट से इन क्वेश्चंस को कंपाइल किया है आपके लिए, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चंस आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो रिस्पॉन्स क्विकली नहीं आता है तो पूछ लीजिए, I will clear your doubts. तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर स्क्रीन पर है। हाँ यस, वो ये कि एक आपका जीएस जीके ऐड हो जाता है, लेकिन एक बात सुनो, यहाँ पे आपका मतलब उसको तो आपको ज़्यादातर एग्जाम्स को लेकर पढ़ना ही होता है, किसी एग्जाम में आ जाता है किसी में नहीं आता है, ठीक है। हाँ, ये बुक आपकी आर डब्ल्यू ए इंग्लिश में है, ये बुक जो यहाँ पर आप लोगों को बताई गई है आपकी इंग्लिश में बुक है। Very good Sohni Rawat, very good morning. The first question is which soil is the most suitable soil for culture of major carps? देखो मेजर कार्प्स आप बोलोगे कि मैम ये तो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है ना, ये तो फिशेस की आपकी एक क्लास है, तो आप ये क्यों बात कर रहे हैं कि इनका सॉइल आपको बताने का है। गाइस पानी के नीचे भी तो ज़मीन होगी, वहां पर भी तो आपको सॉइल प्रेजेंट होगा। तो question is which soil is the most suitable soil for culture of major carps. आपको कल्चरिंग करना है इस फिश का, इस फिशेस को आपको लार्ज स्केल पे प्रोड्यूस करना है, तो आप कौन सी सॉइल को प्रेफर करेंगे? You will prefer clay and silty soil. D would be the right answer for the question. Adarsh शाबाश, आपका ठीक है। क्वेश्चंस अगर आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर देखने को मिलता है तो जब आप क्वेश्चंस का आंसर करते हैं तो क्वेश्चन नंबर भी साथ साथ में लिख दिया करो। हाँ नहीं प्रशांत, यूट्यूब की क्लासेस भी आपकी कंटिन्यू रहेंगी, यूट्यूब की क्लासेस कोई बंद नहीं होंगी। देखो अभी भी दो बैचेस चल रहे हैं लेकिन यूट्यूब की क्लासेस अभी भी ऑन है, तो यूट्यूब की क्लासेस कभी बंद नहीं होंगी, ठीक है। शेड्यूल में कभी-कभी थोड़ा सा चेंजेस हो जाते हैं जिसके बारे में आपको टाइमली इन्फॉर्म भी कर दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है hatcheries are used for what purpose. क्यों हम हैचरीज का इस्तेमाल करते हैं? कल जब हम लोग फिश रिलेटेड टर्म्स पढ़ रहे थे तो we had discussed about some farms. हम लोगों ने जैसे पोल्ट्री फार्म पढ़ा था, फिशरी फार्म पढ़ा था, उसके बाद आपका हैचरी फार्म पढ़ा था। Now the question is hatcheries का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? एग्स के इंक्यूबेशन के लिए, स्पॉन के रियरिंग के लिए, फिश को ब्रीड करने के लिए, या फिर आपका स्टॉकिंग ऑफ फ्राई, फ्राई को स्टॉक करने के लिए। सेकेंड क्वेश्चन, सॉरी यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर थ्री लिखा है, तो गाइज आप इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए। सेकेंड क्वेश्चन शायद मैंने कुछ चेंज किया होगा, ठीक है। The right answer for the question, शाबाश, एग्स के इंक्यूबेशन के लिए हम हैचरीज को प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। हैचरीज को क्यों बनाया जाता है? आपके एग्स को इंक्यूबेट करने के लिए, उनको एक सुटेबल टेम्परेचर देने के लिए, ताकि अंडे में से मुर्गा, मुर्गी का बच्चा जो है वो निकल सके। सॉरी, मुर्गी के बच्चे की क्यों बात कर रहे हैं, फिशेज, मछलियां, जो छोटी-छोटी मछलियां हैं वो हैच आउट हो सके, ठीक है। नहीं, स्टॉकिंग ऑफ फ्राई नहीं होता है आदर्श, स्टॉकिंग ऑफ फ्राई नहीं है वो। आपका जो हैचरी फार्म है, व्हाट विल दैट डू, आपके वाइल्ड स्पीशीज को मेंटेन करने का काम करता है, that is your hatchery farm, ठीक है, जिसके बारे में हमने कल डिस्कस किया था। चलिए सुमन, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर करती हूँ, आप इतने अगले क्वेश्चन का आंसर करो। In Indian carp, Indian major carps, जो आप आईएमसी लिखते हो, ठीक है, आईएमसी बहुत जगह लिखा होता है, स्टूडेंट्स गेट कंफ्यूज है आईएमसी क्या बला है फिशरी के टर्म्स में। That is Indian major carps. Fertilization कैसा होगा, इंटरनल होगा, एक्सटर्नल होगा, ए और बी दोनों हो सकता है, या फिर none of the above. The right answer for the question number four will be guys क्या होगा? मैं इतने आपका क्वेश्चन रीड कर लेती हूँ। हाँ, स्टॉकिंग ऑफ फ्राइज क्या होता है? What do you mean by fry? Fry भेजा फ्राई, दाल फ्राई वाला फ्राई नहीं है। जब आपका फिश ब्रीड करता है, ठीक है, तो जो वो फर्स्ट स्टेज फॉर्म होती है उस स्टेज को फ्राई कहा जाता है। हेडलेस जो फर्स्ट स्टेज फॉर्म होगी दैट इज फ्राई। फिर आपका फिंगरलिंग बनता है तो दस से पंद्रह सेंटीमीटर तक का होता है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर देखो, पहले आपका हैचलिंग होगा, जब आपने एग जब हैच होता है तो हैचलिंग बनता है, हैचलिंग से फ्राई बनता है, फ्राई से फिंगरलिंग बनता है, फिंगरलिंग से फिर आपका न्यू और जो आपका मेन स्पॉन है वो बनता है, मेन अडल्ट फिश फॉर्म होती है। तो this, these are the stages of metamorphosis, ठीक है। अडल्ट फिश, ये आपकी मेन मेटामॉर्फोसिस की स्टेजेस हैं जब आप बात करते हैं फिशेस के बारे में। हाँ, नहीं, थर्ड स्टेज कहाँ होती है आदर्श? फ्राई थर्ड स्टेज नहीं होती है। Who said fry third stage होती है? नो। देखो फर्स्ट क्या हुआ, आपका एग ले हुआ, एग से हैचलिंग। अच्छा, एग, अगर आप यहाँ से स्टार्ट कर रहे हो कि एग है, एग से हैचलिंग है, हैचलिंग से फ्राई है, फ्राई से फिंगरलिंग है, फिंगरलिंग से आपका न्यू अडल्ट फिश फॉर्म होता है। ये आपकी पूरी स्टेजेस होती हैं, ठीक है। तो ये अगर आप खुद ही बोल रहे हो आदर्श कि एक से दो सेंटीमीटर का होता है, तो फिंगरलिंग आपका दस से पंद्रह सेंटीमीटर का होता है। फिंगरलिंग आपका दस से पंद्रह सेंटीमीटर का होता है। एक बार मुझे सुमन का डाउट पढ़ने दो और आप लोग इतने मुझे फोर्थ क्वेश्चन का आंसर बताओ। इंटरनल फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है, इन दोनों मतलब, दोनों वर्ड्स का मतलब बता दो क्या होगा, ठीक है। चलो इन दोनों वर्ड्स का मतलब बता दो क्या होगा। वेपर गेमिंग समझ में आ गया है। इतने मैं एक बार डाउट रीड करती हूँ सुमन का। हम्म, ओवरऑल सिलेबस कंप्लीट है बट स्पीड नहीं आ रही है इसलिए नर्वस हैं। देखो स्पीड कैसे आती है, देखो सुमन, मैं ना जनरली एक बात बोलती हूँ, ठीक है, मतलब ये मत समझो कि मैं तुम लोग को फोर्स कर रही हूँ कि तुम टेस्ट सीरीज में एडमिशन लो, परचेज करो। गाइज मैं खुद मेरे फ़ोन में टेस्ट सीरीज है, ठीक है। आपको अगर अपनी स्पीड को इम्प्रूव करना है तो आपको एग्ज़ाम जैसे माहौल में बैठने की आदत खुद को डालनी पड़ेगी। जैसे एक छोटा बच्चा होता है ना, हम जब हम पता है क्या सोचते हैं, मतलब मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बताती हूँ, हमको लगता है यार अभी वो टू मंथ्स का है, थ्री मंथ्स का है, उसको मज़े करने दो। हम उसको ना मतलब थोड़ा सा भी हार्ड एक्सरसाइज नहीं कराते हैं, उससे बात करने की कोशिश नहीं करते हैं, ठीक है, उसको ओवरलोडेड कपड़े पहना देते हैं। जैसे अभी थोड़ा सा ठंडा मौसम हुआ तो हम कोशिश करते हैं कि उसको टोपा भी पहना दो, चार चार सॉक्स पहना दो, चार चार स्वेट शर्ट्स पहना दो। तो इससे क्या होता है ना, स्टूडेंट किसी भी बच्चे के अंदर ना हार्ड कंडीशन से लड़ने झगड़ने की कैपेबिलिटीज़ ही डेवलप नहीं होती हैं, ठीक है। तो वैसे ही आप है, जब तक आप खुद को टेस्ट सीरीज में एनरोल करके टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करके एग्जाम जैसा माहौल नहीं देंगे ना, आपकी नर्वसनेस कभी जाएगी नहीं। मैं अगर घर से बाहर नहा निकलूँ तो मुझे लगेगा ही नहीं कि बाहर मौसम कैसा है, मुझे लगेगा कि बाहर भी उतनी ठंड हो रही है जितनी मेरे घर में ठंड हो रही है, ठीक है। मुझे लगा कि बाहर भी उतना ही पॉल्यूशन हो रहा है जितना मेरे मतलब घर में तो क्या है, जितना मेरे आसपास हो रहा है जहाँ पे शादी ब्याह का माहौल चल रहा है, है ना। तो हम धीरे धीरे बच्चे को क्या करते हैं, कोशिश करते हैं उसके हाथ पैर अच्छे से मसाज करते हैं, ठीक है, उसको थोड़ा थोड़ा कोशिश करते हैं कि भैया तू उठ, ठीक है, अब तूने दो तीन महीने मजे कर लिए, अब तो धीरे धीरे खड़े होने की कोशिश कर, बोलने की कोशिश कर। तो वही चीज़ आप लोगों के लिए है, if you want to crack the exam and if you want to work on your nervousness, you have to practice questions. And questions practice करने के लिए अब आप सोचेंगे मैम इतना समय कहाँ से लेकर आए, यूट्यूब भी करना है, पेड बैचेस भी करना है, रिवीजन भी करना है, दोस्तों के साथ गप्पे भी मारने हैं, पेरेंट्स के साथ टाइम स्पेंड भी करना है, कहाँ से क्वेश्चन प्रैक्टिस करेगा इस, वो आपको खुद ही मैनेज करना पड़ेगा, आपको खुद अपने लिए समय निकालना पड़ेगा, नहीं तो काम नहीं चलेगा। ओके, सारी बातें समझ में आ गई हैं, ठीक है। तो आपको इसके लिए वर्क करना पड़ेगा, तभी जाके आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, अदरवाइज आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। The right answer for the question किसी ने नहीं बताया, सब मेरी बातें सुनने में लग गए, कोई ने, किसी ने मुझे ये नहीं बताया कि इंटरनल और एक्सटर्नल में क्या डिफरेंस होता है। The right answer for the question number C is B, ठीक है। इनमें आपका एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, दोनों एक और दो दोनों नहीं होते हैं भाई, एक ही वो तरीका अपनाएगा फर्टिलाइज करने के लिए अपने एग्स को। मेरी सारी बातें समझ में आई जो मैंने अभी आपको बताई हैं। चलिए फोर्थ क्वेश्चन के लिए राइट आंसर वेपर गेमिंग ने ही लिखा है चार दो, बिल्कुल। और किसी ने चार सी, सुमन ने चार सी लिखा है, प्रशांत ने भी, स्वस्तिका, सुमन, सचिन, कैसे भाई इसका आंसर एक्सटर्नल होगा। एक्सटर्नल का मतलब क्या होता है गाइस, एक्सटर्नल का मतलब होता है मेल गैमेट्स और फीमेल गैमेट्स किसी सुरक्षित जगह पर फ्यूज कर रहे हैं आके फीमेल बॉडी के बाहर, ठीक है। फीमेल बॉडी के अंदर मेल गैमेट्स का फ्यूजन नहीं हो रहा है, कहीं वाटर सरफेस के ऊपर, कहीं फ्रेश वाटर के ऊपर या फिर आपका सलाइन वाटर के ऊपर जाकर ये दोनों गैमेट्स का अगर फ्यूजन हो रहा है, उसके बाद आपका, अ, जो एम्ब्रियो डेवलपमेंट है, फर्दर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, फिशेस का फॉर्म, फिश का फॉर्मेशन हो रहा है, उस तरह के डेवलपमेंट को हम एक्सटर्नल <coughs> इस तरह के डेवलप, इस तरह के डेवलपमेंट को जिसमें बहुत सारे स्टेजेस इन्वॉल्व होते हैं वो आपका इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। और जहां पर फ्यूजन आपका किसी और सोर्स के अंदर होता है फीमेल बॉडी के अलावा, तो उसे हम क्या कहते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। Yes Prashant, is it clear to you? मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। जितने स्टूडेंट्स फिलहाल क्लास में अवेलेबल हैं guys, you have to like the session. आपको क्लास को फटाफट से लाइक करना है और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है। ओके, क्या आपको एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन अब समझ में आया जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया? ओके, अब इंटरनल फर्टिलाइजेशन की अगर मैं बात करती हूँ गाइस, तो what will happen in internal fertilization की मेल जो गैमेट्स है that will enter into the female body and then there will be the fertilization, male and gam-, female gametes का फ्यूजन होगा। ओके, तो that will be your internal fertilization. Clear? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Your next question is which fish generally breeds in morning hours. देखो फिशेस के आवर्स फॉर ब्रीडिंग, जब उनका मेल एंड फीमेल गैमेट्स का फ्यूजन हो रहा है वो अलग-अलग समय होता है। तो some fishes breed in the morning hours, some fishes breed in the evening hours. तो here the question is कि इनमें से कौन सी वो फिश है जो कि मॉर्निंग आवर्स में यूजुअली ब्रीड करती है। ऑप्शन है रोहू है, वेलागो है, कैटला है, तिलापिया है। The right answer for the question will be, guys तुम लोग को अगर कोई डाउट होता है तो जल्दी जल्दी पूछा करो ताकि मैं उसको जल्दी जल्दी क्लियर कर सकूं, है ना। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। The right answer for the question will be, guys तुम लोग को अगर कोई डाउट होता है, मैंने सोचा देख लेती हूँ क-, कल कौन सी क्लास में ऐसा हो रहा था कि तुम लोग के वॉइस में बहुत ज़्यादा इशू हो रहा था, एक क्लास में स्टूडेंट्स को हो रही थी प्रॉब्लम। अभी तो सब ओके है, चलो भाई। सो, हाँ सुमन आज सारे डाउट्स क्लियर करके जाएगी। आज तो मुझे मतलब बन जाना है F C I A G three clear करके रहना है। अच्छा लगता है तुम लोग जब डाउट्स पूछते हो ना तो काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। और तुम जब जेन्युइन डाउट्स पूछते हो तो और तब तो मतलब मेरा जो एनर्जी का लेवल है ना वो टू एक्स थ्री एक्स तक हो जाता है, स्पीड नहीं लेवल एनर्जी का बस, ठीक है। सो देखो फेज टू की तैयारी का मैंने मैंने ज़्यादातर मेरे बैचेस के बच्चों को एक चीज़ बताई थी कि देखो तुम लोग बोलते हो कि मैम सेल्फ स्टडी का टाइम नहीं मिलता है, नहीं मिल रहा है, ऐसा नहीं हो रहा, वैसा नहीं हो रहा। तो गाइज एक चीज़ मैं बता रही हूँ, अभी तुम क्या करो, अभी तुम लोग के लिए क्या है, आधे आधे घंटे के लेक्चर्स होते हैं, उनमें से जो आपने कॉम्बिनेशन चूज किया आपको वो कॉम्बिनेशन की क्लासेस अटेंड करनी है, ठीक है। तो किसी चीज़ को पूरी तरह से छोड़ देना और फिर उसको दोबारा से पाने की कोशिश करना, तब आपको ज़्यादा मेहनत लगेगी। अभी किसी चीज़ को कॉन्टिन्यूसली थोड़ा थोड़ा सा अपने दिमाग को प्रिपेयर करते रखना मेंटली कि भैया ये भी हो सकता है, इसको भी तैयार करना है, ऐसे वाली अप्रोच अपनाओ। अब आपको अलग से सेल्फ स्टडी का टाइम नहीं मिलेगा मेंस के सब्जेक्ट को, लेकिन एक तरह से वो आपके टच में रहेंगे, इसलिए थोड़ी सी यूट्यूब क्लासेस को जब आपको सुटेबल टाइम लगे तो वो आप अटेंड कर लो। बैचेस की क्लासेस अभी वैसे भी नहीं हो रही हैं, एफसीआई के मेंस की बैचेस की क्लासेस नहीं हो रही है, सिर्फ प्री की क्लासेस हो रही हैं, ठीक है। तो अपनी जो प्रिपरेशन की अप्रोच है वो एक इंटीग्रेटेड रखो, क्योंकि जब आप सिर्फ एक स्टेज को प्रिपेयर करके लग, लगोगे तो भैया आपका जो माइंड है ना उस प्रेशर के लिए एकदम से तैयार नहीं हो पाएगा फिर सेकंड स्टेज के समय पर, ठीक है। तो आपको सिस्टमेटिकली सब चीज़ों को मेंटेन करके अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू रखना है, ठीक है। हाँ, टेस्ट सीरीज के लिए देखो आज के दिन वैसे भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट, क्या शुभ दिन पर आपने सारी बातें पूछी हैं। टेस्ट सीरीज के लिए आप ये कोड यूज़ करेंगे, एस कोड अगर आप लगाते हैं तो आपको 23% डिस्काउंट के साथ कोई भी टेस्ट सीरीज आज मिल जाएगी, ठीक है। आपको Y three double four S लगाना है 23% डिस्काउंट पाने के लिए टेस्ट सीरीज पर। ओके, चलिए आपसे पूछा गया था मॉर्निंग आवर्स में कौन सा फिश ब्रीड करेगा, भैया कटला करेगा। और कटला आपका बता देंगे क्या आप लोग मुझे बता देंगे कि कटला आपका इनलैंड है या फिर आपका मैरीन फिश है, ठीक है। आपके पास अब ये दो ऑप्शंस मैंने रख दिए हैं, या आपका मैरीन फिश है या फिर आपका इनलैंड फिश है। अगर ये क्वेश्चन पूछे हम तो आप इस क्वेश्चन का आंसर क्या देंगे? आर के ऑफिशियल सुमन, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए। ओके चलिए जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए भाई, इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या होगा। एंड जितने स्टूडेंट्स क्लास में अवेलेबल है, you have to like the session and share it also. And the right answer for the question will be katla. Katla का जो साइंटिफिक नेम होता है वो आपका क्या होता है, कटला कटला ही होता है। बहुत इजी नाम है, you can easily recall it, ठीक है। इसको तो आप मन मन में भी बोलो तब भी कटले कटले बोलते हैं ना, अगर कोई किसी को बाहर भेजना है तो बोलते हैं ना कटले यहाँ से, तो वही वाला है, ठीक है। हाँ, इनलैंड है। <clears throat> चलो ओके सुमन, ठीक है, दैट इज वेरी डिलीशियस कि आज ही खाया, वाओ। चलो it is a inland fish, ठीक है। इनलैंड फिश कौन सी होती है गाइस, जो आपको फ्रेश वाटर से ऑब्टेन होती है, ठीक है, जो आपको फ्रेश वाटर से ऑब्टेन होती है, that will come under the category of inland fishery. Okay चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि naturally spawns are collected from dash zone of the river. अच्छा, अभी कोई फिश है वो अपना एग लेकर के चली गई है कि भैया अब हम तुमसे जब मिलेंगे जब तुम, मतलब वो फिर आप उसकी मर्जी है, अब स्पॉन की मर्जी है। एक फिश आई, उसने अपना कैटाड्रोमस है या फिर एनाड्रोमस है, अपनी कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए उसने अपने एग को लिए किया और वो वहाँ से चली गई, राइट right, अब आपको उनके एग्स को कलेक्ट करने का है। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि नेचुरली प्राकृतिक तौर पर spawns are collected from which zone of the river, नदी के कौन से जोन पर से आप ये जो स्पॉन है, ये जो एग ले किए गए हैं उनको आप कलेक्ट कर सकते हैं, शैलो से, बॉटम से, कर्व्ड से and none of the above. इसका तो मुझे आइडिया नहीं है, बट मेरे को एक बहुत ही सुंदर सा दृश्य याद आ रहा है ऑलिव रिडले टर्टल्स को लेकर। अच्छा, आपको अगर पता हो, वैसे थोड़ा सा fishery point of forestry point of view से इंपॉर्टेंट भी हो जाता है थोड़ा सा नेशनल पार्क्स के बारे में जानना। ऑलिव रिडले टर्टल्स आपके कहाँ पर पाए जाते हैं गाइस, कौन से घाट पर पाए जाते हैं, कौन से स्टेट में पाए जाते हैं, कौन से नेशनल पार्क में पाए जाते हैं? तो ये क्या करते हैं, आते हैं समुद्र किनारे, बाहर आते हैं, अपने एग्स को ले करते हैं और बहुत ही सुंदर दृश्य होता है उस समय जब पर जब इनका ब्रीडिंग टाइम हो रहा होता है, जब ये इनका एग ले करके ये जा रहे होते हैं, तो पूरा का पूरा जो उड़ीसा कोस्ट है उस वक्त पर ऑलिव रिडले टर्टल्स और इन्हीं के जो एग्स हैं उनसे भर जाता है और बहुत ही सुंदर लगता है उस वक्त पे देखने में, ठीक है। हाँ, तो ऑलिव रिडले टर्टल्स आपका गहीर मत्था, ठीक है, गहीर मत्था नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जहां पर आपके जो फेमस है ऑलिव रिडले टर्टल्स के लिए। और the question is, अगर आपको नेचुरली स्पॉन कलेक्ट करने हैं तो रिवर के कौन से जोन से कलेक्ट करेंगे? शैलो जोन से। गाइस क्या कोई मुझे बता सकता है what do you mean by shallow zone? Shallow zone कौन सा होता है? ये Suman, Arindam, Adarsh, Abhishek, R K official, vapour gaming, Prashant, जितने स्टूडेंट्स का नाम लिया है वो तो कम से कम इस क्वेश्चन का आंसर सही से बता दें, ठीक है। अदर स्टूडेंट्स को फिर मैं बाद में फोर्स करूंगी क्वेश्चन का आंसर बताने के लिए। जितने स्टूडेंट्स का नाम लिया गया है जल्दी से बता दीजिए कि शैलो का मतलब क्या होता है। What do you mean by shallow? Shallow का मतलब क्या होता है गाइस, जल्दी से बताइए। शैलो का मतलब होता है अपर लेयर, ठीक है, हाँ, जहाँ पे वाटर लेवल कम होता है, ठीक है, जो ऊपर वाला ही जो लेयर होता है that is known as the shallow layer, ठीक है, अपर वाला लेयर, ओके। चलिए, इनलैंड में आपका कटला है और इस क्वेश्चन का आंसर आपका ये है। अगला क्वेश्चन, सिरहेना मृगाला, ठीक है, ये जो आपके फिश है, मृगल फिश जिसको हम कहते हैं, मृगल, Cirrhena mrigala generally breeds in dash hours. Okay, पीछे आपसे पूछा कटला सुबह के समय पर ब्रीड करती हैं, आपसे पूछा मृगल फिश किस समय पर ब्रीड करती हैं, तो right answer for the question will be, हाँ जहां पर पानी का लेवल कम होता है that is a shallow region, ठीक है। हाँ, the right answer for the question is कि Cirrhena mrigala are generally breeds in dash hours. किस समय पर इन फिशेस का ब्रीडिंग टाइम होता है? हाँ, कम पानी का किनारा, वेरी गुड अंजिता अभी आई है क्लास में। हाँ, शुभ भी अभी भाई क्लास को रेगुलरली आप लोग को 11 बजे अटेंड करना होता है और आज आपका फिशरी हम लोग कर रहे हैं, जो आप लोग का सैटरडे को क्लास होगा उसमें हम एग्री इंजीनियरिंग के बहुत ज़बरदस्त वाले क्वेश्चंस करेंगे और कुछ थियोरी पोर्शन भी करेंगे, ठीक है। सिरहेना मृगाला का अगर आपसे पूछा जाए इनका भी मॉर्निंग यूजुअली फिशेस का, देखो यूजुअली हमने काफ़ी सारे फिशेस को लेकर अपना क्लासेस में डिस्कस किया है। हाँ, ऊपरी परत, ठीक है, और सब में हमने एक चीज़ डिस्कस किया है, मॉर्निंग में ज़्यादातर फिशेस का ब्रीडिंग का समय होता है, ठीक है। Rohu and mrigala generally spawn in dash areas of the water. अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि रोहू और मृगाल ज़्यादातर बेसिकली अगर हमसे पूछा जाए तो वाटर, अ, मतलब किस, किस लेवल पर ये ब्रीड करते हैं, ठीक है। वो आपसे पूछा था कि रिवर के किस जोन से आप स्पॉन को कलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि जनरली ये कहाँ पर अपने एग्स को ले करते हैं, स्पॉन करते हैं, वाटर के सरफेस पर, मार्जिनल एरिया पर जो साइड वाला किनारा है, मिडल रीजन में, डिपर में या फिर सरफेस पर। बताइए। The right answer for the question number eight will be rohu and mrigala generally spawn in dash area of the river. So basically guys देखो इस क्वेश्चन का आंसर है मार्जिनल, ठीक है। मार्जिनल जो एरियाज होते हैं, जो किनारा होता है, बैंक ऑफ द रिवर जिसको आप कह सकते हैं, वहां पर यूजुअली आपके रोहू एंड मृगल फिशेस क्या करते हैं, स्पॉन करते हैं। The right answer is A, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन के लिए सही जवाब वह पर आपका ए होगा, ओके। अगला क्वेश्चन है guys, which gas is used in closed type of fish seed transportation. ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन तो सारे ही अच्छे हैं, ये थोड़ा ज्यादा अच्छा है कि आपको क्या करना है। देखो फिशेस को हम कल्टीवेट करते हैं, रियर करते हैं, हम ये भाषा जनरली बोलते हैं। तो हेयर द क्वेश्चन इज, कौन सी गैस को आप वो जो क्लोज्ड टाइप के फिश सीड ट्रांसपोर्टेशन चैम्बर्स हैं उनमें कौन सी गैस होगी ताकि फिशेस जो हैं आप इजीली ट्रांसपोर्ट कर सके एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। Which gas is used in closed type of seed sea, uh, fish seed transportation? आप ऑक्सीजन गैस का इस्तेमाल, अच्छा ऑक्सीजन का क्यों, नाइट्रोजन क्यों, नाइट्रोजन क्यों बोल रहे हैं आप और ऑक्सीजन क्यों? आपको वैक्यूम थोड़ी ना क्रिएट करना है, मर जाएंगे सी सीड के, अ, जो फिशेस के जो सीड्स हैं आप उनको ऑक्सीजन गैस, अ, के चैम्बर में ट्रांसपोर्ट करेंगे सो that वो आपके लाइफ कंडीशंस में रहें।
और अब कितना टाइम हो गया? मैंने खुद ही कर लिया था इसको। ऑक्सीजन, ठीक है। <clears throat> ऑक्सीजन क्योंकि भैया कोई भी हो उसको सांस लेने के लिए ऑक्सीजन चाहिए होता है। सीड मीनिंग एग्स, हाँ सीड मीनिंग एग्स हो गया, ठीक है। और मतलब जो इनिशियल स्टेजेस होती हैं, हाँ सीड्स मीनिंग एग ही हो गया, जो इनिशियल स्टेजेस होती है जिनसे आपका पूरा फिश जो है मिलता है आपको, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन। हाँ सीड्स मतलब बोल देते हैं जनरली हम, एग ही है ये अरिंदम। हाँ अगला क्वेश्चन है guys, for breeding of major carps which temperature range is required. Okay आपको क्या करना है, मेजर कार्प्स जो इंडियन मेजर कार्प्स है उनको ब्रीड करना है। आपसे पूछा गया है कि कौन सा तापमान चाहिए होगा, सुटेबल टेम्परेचर कौन सा है। 24 टू 32 डिग्री सेल्सियस है, 32 टू 36 डिग्री सेल्सियस है, 36 टू 38 डिग्री सेल्सियस है, या फिर all of the above. The right answer for the question will be, question आपसे पूछा गया है कि मेजर कार्प्स को अगर ब्रीड करना है तो आपका टेम्परेचर रेंज कितना होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए सुटेबल टेम्परेचर रेंज कितना होगा, near to your room temperature 24 to 32 degree Celsius. Major carps के ब्रीडिंग के लिए ये टेम्परेचर रेंज सुटेबल है, यानी कि अगर आप हॉट वाटर्स की बात कर रहे हैं या फिर कोल्ड वाटर्स की बात कर रहे हैं तो भैया वहाँ पर वो प्रॉपरली ब्रीड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन के लिए ए होगा राइट आंसर, ए होगा ग्रेट अनिश, अभिषेक, वेपर, सबके सब गलत लगा रहे हो भाई, एक लाइन में सबका गलत है। What is the scientific name of milk fish? दूधिया मछली का साइंटिफिक नेम क्या होगा, ठीक है। हिंदी ट्रांसलेशंस कुछ बच्चे बोलते हैं, देखो यार हिंदी में कभी-कभी ना सेंस बिल्कुल चेंज हो जाती है, है ना। The question is, uh, which of the following is the scientific name of milk fish? Options are Clarias batrachus, आपका चैनोस चैनोस, एच फोसिस और चना मोरलिस। तो right answer for the question will be, इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब क्या होगा जल्दी से बताइए भाई। हाँ, हाँ, गैस करा था सभी ने, गैस करा था एक साथ, तो सभी ने गलत गैस किया था। चलिए कोई बात नहीं, गलतियां इंसान से ही होती हैं। The right answer is Chanos chanos. इसके बारे में तो एक बार पहले भी डिस्कशन हुआ था, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो थोड़ा सा मुझे अच्छा लगता है, मैं उसको दोबारा से ले आती हूँ। अच्छा, crab is a decapod, decapod क्या है? What do you mean by decapod? Protozoan है, हेलमिंथस है, क्रस्टेशियन है, या फिर आपका मोलस्कन है। अच्छा, इससे साथ मैं आपको एक बात बता देती हूँ, whenever we talk about aquaculture, और एक आपका टर्म होता है पिसीकल्चर। ये दो आपके डिफरेंट टर्म्स होती हैं, एक आपका एक्वाकल्चर और एक आपका पिसीकल्चर, है ना। तो एक्वाकल्चर की जब आप बात करते हैं तो आप सभी एक्वेटिक एनिमल्स को कल्चर कर रहे हैं, एक्वेटिक एनिमल्स को कल्चर कर रहे हैं। एंड एक्वेटिक एनिमल्स में आपके क्रैब्स भी आ जाते हैं, आपके प्रोन भी आ जाते हैं, आपके फिश भी आ, आ जाते हैं, लॉबस्टर आ जाते हैं, ठीक है, ये सब आ जाते हैं। So here the question is, crab एक decapod, decapod means to say it have 10 legs, यहाँ पर आपके 10 लेग्स होते हैं, डेकापोड इनको हम इसलिए बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपका कौन सी, अ, पर्टिकुलर क्लास के अंदर आएगा, तो दे आर क्रस्टेशियंस, ये आपके क्रस्टेशियंस हैं, ओके, ये आपके क्रस्टेशियंस हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए आंसर होगा C option. Congratulations Akshit Chaudhary, congratulations to you, that is really a good news. पहले मैंने एक्चुअली अरिंदम का कमेंट देखा कि कॉन्ग एट द रेट अक्षित, फिर मैंने, फिर मुझे अक्षित का कमेंट दिखा, ठीक है। डेकापोड का मतलब होता है आपका 10 लैक्स, वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। Uh, this is really a good news. When will you give party? हाँ, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आप लोगों से डिमांड है, पार्टी कहाँ है भाई, कब है पार्टी? खुशी, हम्म। हाँ जी, पता लग गया, मैंने कमेंट पढ़ लिया अक्षित आपका, that is really a good news, ठीक है, काफ़ी अच्छा लगा सुनकर। चलिए बहुत अच्छी बात है। आप बताइए पार्टी कब दे रहे हैं आप? हाँ ठीक है, क्रस्टेशियंस इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज आपके लिए, uh, which is the important cultivable crab. इनमें से कौन सा क्रैब स्पीशीज है जिसको आप यूजुअली कल्टी, कल्टीवेट करते हो, ठीक है, क्योंकि आप इसको फीड करते हो, इसको खाते हो, तो इसको लार्ज अमाउंट में ऑब्टेन करने के लिए व्हाट विल यू डू, आप इसको कल्टीवेट करेंगे। अच्छा, एक आपकी डेविल फिश होती है गाइस, आपको मुझे बताना है डेविल फिश का साइंटिफिक नेम क्या है, एंड डेविल फिश हम कौन से फिश के सॉब्रिकेट, कौन से फिश का जो आपका सेकंड नेम डेविल फिश है, बताइए। आप लोग के पास दो क्वेश्चंस हैं स्क्रीन पर, इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर दीजिए, क्या होगा। यस, अखिलेश, अरिंदम, अंजिता, अभिषेक, अक्षित, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ भाई क्या होगा। इन साथ साथ में guys what you have to do, you have to like the session also. Thirteenth question के लिए आपको बताना है कि, uh, which is the important cultivable crab. अगर आपसे क्रैब पूछा जा रहा है, क्रैब तो कहाँ पर होता है? क्रैब आपका क्रस्टेशियंस के अंदर आता है। हाँ, पार्टी तो बनती है, फिर द-, देर कहाँ रहे हो पार्टी, ये बताओ। Clarias batrachus is a name of a fish. यहाँ पर आपसे क्रैब पूछा गया है, Scylla serrata is a crab, ठीक है, that is a cultivable crab. और डेविल फिश आपके ऑक्टोपस को बोला जाता है, वेरी गुड, ठीक है, डेविल फिश बोला जाता है ऑक्टोपस को। मोबुला मोबुलर नहीं, क्या कहना चाहते हो अभिषेक? नहीं, ये नहीं है। ओके, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Which are the Cancer Magister animal. अच्छा ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन हो जाता है, चलिए फिर भी आप बता दो कैंसर मैजिस्टर एनिमल कौन सा है। कैंसर मैजिस्टर पता है क्या, वो आपकी जो कौन सी राशि बोलते हैं उसको, कैंसर जो आपकी सनशाइन है, ज़ोडिएक साइन है, उसके बारे में आपसे पूछा गया कि उस पर कौन सा एनिमल बना होता है। ठीक है, उस पर कौन सा एनिमल बना होता है गाइस। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? द राइट आंसर इज ये आपका शाइला सेराटा, जो कि आपकी कल्टिवेबल क्रैब है, वही आपका कैंसर पे बना, कैंसर के उस पर बना होता है। ठीक है, क्रैब्स, हाँ किंग क्रैब जो है ये सब आपके बिच्छू ही तो हैं, तो दैट इज शाइला सेराटा। ठीक है, कैंसर जो आपकी राशि है उस पर जो बना होता है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन है guys, new question, next question is the first pair of walking legs are chelate forming pinching claws found in. अच्छा ये थोड़ा ज़्यादा एंटो की तरफ हो गया, तो ये क्वेश्चन नहीं, पता नहीं ये कैसे यहाँ पर पिक कर लिया। इस क्वेश्चन को हम नहीं डिस्कस कर सकते because I have no ideas about the entomology portion. ठीक है, हाँ, devil fish, giant fish, ray fish, आपका मोबुला, मोबुलर, और ये हम ऑक्टोपस को भी बोलते हैं अभिषेक। ठीक है, ऑक्टोपस को भी बोलते हैं। एक रे फिश को लेकर मुझे डाउट है, इसको मैं थोड़ा सा क्लियर करके तब आपको बता दूंगी। ठीक है, ये क्वेश्चन हम नहीं बता पाएंगे क्योंकि मुझे इसका आइडिया नहीं है। चलो तुम लोग बता रहे हो crab would be the answer, but ये पार्ट आपका एंटोमोलॉजी का है। ओके नेक्स्ट, हाँ ये हमारा है, इसको हम बता सकते हैं। प्रॉन्स क्या होते हैं भाई? ये आपके प्रोटोजोन्स होते हैं, आर्थ्रोपोड्स होते हैं, मोलस्का होते हैं, या फिर वर्टिब्रेट्स होते हैं। जल्दी से बताइए। The question is prawns are the dash animal. Prawns क्या होते हैं? ये आपके वर्टिब्रेट्स होते हैं, मोलस्का होते हैं, क्रस्टेशियंस होते हैं, या फिर प्रोटोजोन्स होते हैं। अच्छा, ऑक्टोपस का तो यार ऑक्टो ऑक्टोपस का साइंटिफिक नेम मोबुला मोबुलर तो नहीं है, ऑक्टोपस ही तो होता है ऑक्टोपस, क्योंकि हम लोगों ने एनिमल क्लासिफिकेशन के टाइम पर भी ऑक्टोपस वल्गैरिकस कुछ, ऑक्टोपस स्पीशीज कुछ किया था। प्रॉन्स क्या होते हैं गाइस, सोच लो यार, ये आपके आर्थ्रोपोड्स होते हैं। ठीक है, दीज आर द आर्थ्रोपोड्स. अभी जस्ट पढ़ा था क्रस्टेशियंस, क्रस्टेशियंस आपके कहाँ पर आते हैं? आर्थ्रोपोड्स आपकी फाइलम है उसके अंदर आते हैं। ठीक है, मोलस्का नहीं होते हैं। वर्टिब्रेट्स में तो ये आते ही नहीं है गाइस। वर्टिब्रेट्स में तुम कन-, कैसे कंफ्यूज कर रहे हो? हाँ, खा रहे हो तो वर्टिब्रेट्स थोड़ी ना होगा। Today's typical fish food formula may contain from dash different micronutrients. अभी जो आपका फिश फूड फॉर्मूला है, ठीक है, आज के टाइम पर जो आप डेविल फिश का साइंटिफिक नेम, ओके ठीक है, डेविल फिश का साइंटिफिक नेम, यार ऑक्टोपस को भी तो डेविल फिश बोलते हैं। ऑक्टोपस के लिए हम एक सॉब्रिकेट यूज करते हैं डेविल फिश, ठीक है। ये हमारा एग्जाम में क्वेश्चन भी आया गया है, इसलिए हमने इसको डिस्कस किया है। और ये आपका एग्जाम में सीजीएल के एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है 2019 या 2020 की अगर हम बात करें तो, ठीक है। हाँ, अ, सौमिन पाल पेड क्लासेस जो हैं आपकी 11 नवंबर से स्टार्ट हो रही हैं और आज आपको मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ पेड क्लासेस में एडमिशन मिल रहा है। Y three double four S code apply करके अगर आपने एडमिशन अभी तक नहीं लिया है तो आप आज एडमिशन ले सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ, ठीक है। अगर हम फिश फूड फॉर्मूला की बात करते हैं तो उसके अंदर आपके मैक्सिमम माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। तो कितने होते हैं? 20 से 30 माइक्रोन्यूट्रिएंट्स उसमें प्रेजेंट होते हैं और सारे के सारे आपके इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये क्वेश्चन का आंसर किसने दिया था? मिनल ने इस क्वेश्चन का आंसर दिया था, शाबाश। Okay, now let us discuss about fish nutrition. चलिए अब थोड़ा सा डिस्कशन हम लोग कर लेते हैं फिश न्यूट्रिशन को लेकर। अभी तक हमने क्वेश्चन प्रैक्टिस किए थे, अब थोड़ा सा थियोरी पार्ट पर डिस्कशन कर लेते हैं। Guys, are you ready for the theory session? आप बोलोगे आपको थियोरी पढ़ना है तभी हम थियोरी पढ़ाएँगे, अदरवाइज नहीं पढ़ाएँगे। बताओ, you want to discuss? So guys, fish nutrition and feed rates को लेकर अगर हम बात करें तो अगर फिशेस का न्यूट्रिशन अच्छा नहीं होगा तो फिशेस का जो रेट ऑफ ग्रोथ है वो भी आपका अच्छा नहीं होगा। अगर आपकी फिशेस ओवर फीड कर रही हैं तो वो ओवर ग्रो करेंगी and when they will over grow तो उनके अंदर कोई ना कोई न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी के भी चांसेस होंगे and they will not survive properly because उनको प्रॉब्लम होगा आपका स्विंग करने में भी, ठीक है, स्विम करने में भी प्रॉब्लम होगा, right. So there are some points that are need to be discussed here. Next हम बात करते हैं फिश न्यूट्रिशन को लेकर। तो हेयर यू कैन सी, ठीक है, important components for whole production system. आपके फिश के पूरे प्रोडक्शन सिस्टम के लिए क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं जो इंपॉर्टेंट है। टारगेट फिश प्रोडक्शन, अब जिस फिश से आपको मैक्सिमम कुछ अर्न हो या फिर जिससे आपका न्यूट्रिएंट ज्यादा से ज्यादा ऑब्टेन करो, तो what you have to do, you have to cultivate the fish, ठीक है। सो टारगेट स्पीशीज प्रोडक्शन के लिए क्या-क्या फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है, द ग्रोथ फैक्टर। अच्छा, एफसीआर का मतलब क्या होता है guys, let me know. FCR का मतलब क्या होता है, then I tell you the formula. FCR क्या होता है इसका मैं आपको फॉर्मूला भी बताऊँगी। टारगेट स्पीशीज के प्रोडक्शन के लिए आपका वाटर क्वालिटी प्रॉपर होना चाहिए, there should be, uh, no disease at all, growth factors अच्छे होने चाहिए, ठीक है, वाटर, uh, क्वालिटी भी अफेक्ट करती है। और फिश के न्यूट्रिशन पे अगर आपको फोकस करना है तो आपको ये सारे फैक्टर्स को, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स को कंसिडर करना है। नेक्स्ट है इकोनॉमिक्स टर्म्स की अगर मैं बात करूं तो over feed and under feed fishes से गाइज आपको जो, अ, रिजल्ट्स ऑब्टेन होने चाहिए वो आपको ऑब्टेन नहीं होंगे टाइम पे। स्पीशीज स्पेसिफिक फॉर्मुलेशंस अवेलेबल, हर एक स्पीशीज के लिए फॉर्मुलेशन आपका यूजुअली डिफरेंट है, तो that should be available. Pond production, closed recirculation system जैसे कि आपका एक्वापोनिक्स में होता है, ये सब होना चाहिए, right. Yes, feed conversion ratio, ठीक है, वेरी गुड मिनल, ये है आपका फीड कन्वर्जन, फीड लिख लीजिए या फिर फूड लिख लीजिए, ठीक है। ये भी आपका स्टैंडर्ड रेशियो होता है जो अभी आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। सो गाइस, जितना आप अपने फिशेस को फीड कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग जो उसने फीड किया उसके बाद वो कितना उस फीड को कन्वर्ट कर पा रहा है अपने बॉडी वेट को गेन करने के लिए, और उससे आप कितना न्यूट्रिएंट्स एक्सट्रैक्ट कर पाते हो, तो that will come under your feed conversion ratio, ठीक है। तो ये क्या होगा अभिषेक, ये आपका होगा फीड कन्वर्जन रेशियो। अब हम बात करते हैं इसके आगे, तो ये सारे फैक्टर्स हैं दैट शुड बी कंसिडर्ड। जब आप फिश न्यूट्रिशन की बात करते हो तो ये सारे के सारे फैक्टर्स आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। <coughs> I am sorry. Now here the question arise, okay, अभी देखो एक नेचुरल वाटर बॉडी के अंदर फिशेस रह रही हैं, नेचुरल वाटर बॉडी के अंदर आपका फिशेस आपका ग्रो कर रही हैं, कल्टीवेट कर रही हैं, ठीक है, लेकिन स्टिल वी आर फोकसिंग, तब भी हमें फोकस करने की कोशिश ज़रूरत पड़ती है किस पर, अपने, अ, फिशेस को अलग से कल्टीवेट, आर्टिफिशियली कल्टीवेट करने के लिए, और हमें उनको कुछ स्पेसिफिक फॉर्मुलेशन के बेसिस पर फूड देना होता है। So question arises, why feed fish, आपको फिश को फीड करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, व्हाट इज द नीड। तो फर्स्ट इज, अगर एक पर्टिकुलर एरिया में आपके फिशेस जो हैं काफ़ी इंटेंसिफाइड है, large number of fishes are living in a particular area, ऐसे में क्या होता है, सभी ऑर्गेनिजम्स को फूड प्रॉपर नहीं मिल पाता है। प्रतीक्षा, कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो आपने? क्या चैनोस चैनोस बहुत पीछे चले गए हो भाई, बहुत पीछे का बता रहे हो। सो, ऐसे केसेस में you need to, uh, supply some, uh, food formulations, ताकि जितने भी फिशेस और ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर आपके कल्टीवेट हो रहे हैं उनकी फूड रिक्वायरमेंट्स क्या हो सके, पूरी हो सके, ठीक है। कुछ ऐसे वाटर रिसोर्सेज होते हैं जहाँ पे नेचुरली फूड फॉर्मेशन के चांसेस बहुत ही कम होते हैं, तो ऐसे में फिशेज जो है स्टार्व, स्टार्व करेंगी और स्टार्वेशन की वजह से मर जाएंगी, तो जितना आपने यहाँ पर इन्वेस्ट किया था आपको लॉस होगा। सो इन दैट केस अगर आपको वहाँ से प्रॉपर फिशेज ऑब्टेन करना है तो you have to feed the fishes. Second है नेचुरल फ्यूल्स पर रिलायबिलिटी कम होगी। साथ में क्या है, अभी एक बात बताओ, आपने बहुत सारा अमाउंट में फूड यहाँ पर सप्लाई कर दिया है, सब सॉरी यहाँ पर आपका बहुत सारा अमाउंट में फूड अवेलेबल है, तो फिशेज को कोई रोक टोक नहीं है, तो what will they do, they will over feed, या फिर उनमें कंपटीशन ज़्यादा हो रहा है तो some fishes will under feed. So ऐसे में, uh, you can control the amount of food that a fish should, uh, take, ठीक है। तो इसके लिए भी हमें क्या करना होता है, फिश फीड्स प्रोवाइड करने होते हैं, ठीक है। हाँ चलिए, सो गाइज यहाँ तक का I think अब आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ तक में अब आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अच्छा, इसी के साथ साथ गाइज आपके जो डाउट्स हैं वो मैं क्लियर कर देती हूँ रिगार्डिंग द क्लासेस। सो गाइज जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर क्लास में अवेलेबल हैं, क्लासेस को रेगुलर बेसिस पे अटेंड करते हैं और अपना IBPS AFO mains के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो guys this is a batch which is available on Adda247 store. Mains का अलग से भी बैच आ रहा है 15 तारीख से, ठीक है। मैं तुम लोग को सारे बैचेज यहाँ पर शो कर देती हूँ कि here you can see IBPS SO आपने सर्च किया और here you can see mains का अलग से बैच, प्री प्लस मेंस का batch, horticulture, agriculture extension, weed science का बैच, संदीप सर का करंट अफेयर का बैच, उसी तरह से आपके और भी बैचेज हैं। आ, अगर आप इसको कंप्लीट पे क्लिक करेंगे, so here you can see, view all पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सारे बैचेज अवेलेबल हो जाएंगे। जैसे मेरा बैच है, वर-, वर्चस्व बैच है, आपका संकल्प, मंथन, जुनून, ये सारे बैचेज हैं, राइट। अब मान लीजिए you want to enroll in the pre plus mains integrated batch, अगर आपको इस इंटीग्रेटेड बैच में एनरोल करना है आज के दिन, फॉर टुडे, आज के दिन अगर आप इसको इस बैच में एनरोल करना है तो बाय now पे जैसे आप क्लिक करेंगे you will get an option की एंटर कूपन कोड, तो आप यहाँ पे कोड अप्लाई करेंगे वाई थ्री डबल फोर ए। जैसे ही आप Y three double four A apply करेंगे आपको ये बैच 6 मंथ्स के लिए 2759 रुपीज़ पर अवेलेबल हो जाएगा और इससे भी कम प्राइस पर आपको अवेलेबल हो सकता है अगर आप यहाँ पर कोई, अगर आपने ऐप को इंस्टॉल किया होगा और आपके पास कुछ कॉइन्स अर्न होंगे, अगर आप उनको भी यहाँ पर लगा देते हैं तो, क्योंकि जब आप ऐप से बैच में एनरोल करते हैं तो आपको 1% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है बैच में एडमिशन लेते वक्त। वहीं पर गाइज अब ये जो स्टूडेंट्स हैं जो ये पूछ रहे थे कि मैम हमें क्वेश्चंस प्रैक्टिस करनी है, नर्वसनेस होती है एग्जाम से पहले, एग्जाम जैसा थोड़ा माहौल मिल जाए तो मज़ा आ जाए, तो guys these are the test series. ये सिर्फ प्री को ध्यान में रखते हुए बनाई गई हैं और ये प्री प्लस मेंस दोनों को ध्यान में रखते हुए टेस्ट सीरीज बनाई गई है। 35 टोटल टेस्ट है और इसमें आपका प्री के लिए अलग है, मेंस के लिए अलग है, सब सेक्शन वाइज अलग से टेस्ट हैं। You can click on the view offers या फिर buy now option and you can apply the code Y three double four S. आप यहाँ पर Y three double four S code जैसे ही अप्लाई करेंगे आपको 22% यहाँ दिख रहा है, वहीं पर ऐप इंस्टॉल क्या होगा तो 23% डिस्काउंट पर 389 रुपीज़ में आपको टोटल 35 टेस्ट मिलेंगे।
लमसम देखें तो एक टेस्ट आपको साढ़े दस रुपये का भी नहीं पड़ रहा है, जिसमें आपका पूरा का पूरा टेस्ट पेपर होगा, हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे। प्री की बात करें, मेंस की बात करें तो आपका सिक्सटी क्वेश्चंस का सेट होगा with solutions. So guys, what are you waiting for? If you want to prepare, if you want to crack IBPS AFO exam this time, you have to take a wise decision. First thing, and second thing, 21 नवंबर से पहले आप फॉर्म ज़रूर फिल कर दीजिएगा, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे हसल में रहना, ये सोचना कि अब क्या करें क्या ना करें, वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन हो जाती है। ठीक है, हाँ। Is there any doubt? अगर कोई डाउट है तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। Pratiksha, you are giving answers, मतलब वो क्वेश्चंस का जो हम कर चुके हैं। ठीक है, समय पर क्लासेस ज्वाइन करा करो, समय पर सारे डाउट्स पूछा करो और अपनी प्रिपरेशन को लेकर भाई तगड़े तरीके से तैयारी स्टार्ट कर दो। ठीक है, अगर आपको एज सच कोई एक्स्ट्रा क्वेरीज और डाउट्स होते हैं तो गाइस कमेंट कर दिया करो, मैं आपके डाउट जो है वो नेक्स्ट क्लास में भी आके कवर करा दूंगी। ठीक है, so for now bye bye and have a nice time, all the very best. हाँ चलो।